वेलकम तो माई चैनल मॉम्स्रियल लाइन ब्लॉक्स आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ग्रीन टी से रिलेटिड कुछ टिप्स ग्रीन टी को जब हम लोग चाहे ग्रीन टी का यूज हम पीने में करें या इसको अपने फेस के उपर लगाने में करें यह बहुत ही वेनिफीशल्स है क्योंकि इसका थेस्ट थोड़ा सा इतना ज़्याद अच्छा नहीं होता है लेकिन जब हम इसको यूज करते हैं तो हमारी हेल्थ के लिए यह बहुत ही ज्यादा अच्छी होती है तो आज मैं आपसे इससे फीर सी डिलेटिक कुछ टिप्स शेयर करूँगी आज होप कि आपको मेरे यह जो टिप्स हैं ज़रूर पसंद आएंगे अगर आपको मेरे टिप्स पसंद आते हैं तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और लाइक तो बनता ही है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहरा जुमर टीप आप से शेयर करने वाली हूँ वो है टोनर का ग्रीन टी से हम एक अच्छा टोनर जो है वो बना सकते हैं इसके लिए हमारे को होट वाट वाटर चाहिए होट वाटर के अंदर आप ग्रीन टी का एक टी बैक को 3-5 मिनट के लिए डिप कर दें और इसको थोड़ दिर के रहने दें जब इसका कलर चेंज हो जाएगा अब आप देख सकते हैं कि इसका जो कलर है ग्रीन टी ने अपना कलर छोड़ दिया है तो हम इसको एस टोनर स्क्रब जो है वो बनाऊंगी इसके लिए हमार को इसके मैंने एक पाउच खोल लिया है ग्रीन टी का और इसके अंदर आप कोई भी फेस वोश मिला सकते हैं मैं पतंजी का फेस वोश दे रही हूं तो आपके पास जो भी अविलेबल हो आप वो इसको इसमें डाल सकते हैं फेस वोश में हम लोग इतना से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद आप अपनी फेस पे और गरीन टी का ये फैदा है कि हम अपनी जो आईज है उसके नीचे भी इसको लगा सकते हैं और आप देखेंगे कि यह बहुत ही अच्छा प्रेडी ह तो यह हो गया है स्क्रब तो अप्टी फ्रेंस आपको अपने आप में लग रहा होगा कि इतना हो गया ने आप से बता रही हूं यह है हमारी इसके लिए फेस तो इसके अंदर मैंने एक डाल दिया है इसके लिए हमारे को चाहिए होगा वन स्पून दही और इसमें मैं एड करूंगी वन स्पून हनी हनी जो है हमारी फाइट्स करता है रिंकल्स के लिए और हमारी स्किन को भी टाइट करता है तो यह जो फेस पैक है यह बहुत ही ज़्यादा अच्छा है आपकी स्किन को टाइट करेगा और इसके अंदर एंटी एजिंग एंटी और प्रॉपर्टीज होती है इसको अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद आप इसको एपलाई करेंगे अपने फेस पे और 10 मिनुट्स के लिए हम इसको ऐसे ही रहने देंगे इसको यह देखें है तो यह हो गया है ऐसक्राप तो अपटी फ्रेश्ट आपको अपने आप में लग रहा होगा कि है क्या वह गया है अच्छा अब जो मैं आप से थर्ड बाला कर दूसित हूं हुआ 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 ये हुआ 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 है